अस्सलाम वालेकुम, होप you are doing good. इस वीडियो को समझने के लिए ना कुछ बैकग्राउंड बहुत ज़रूरी है ताकि इस वीडियो के कॉन्सेप्ट की आपको समझ आ जाएगी ये वीडियो है किस बारे में। तो मैं आपको दो तीन रेफरेंसेस बताता हूँ, दो तीन एग्जांपल्स बताता हूँ, फिर हम इस वीडियो को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे व्हाट इज़ कॉपीराइट। कॉपीराइट का मतलब ये है कि कोई चीज़ आप ओन करते हो तो उस पर आपका कॉपीराइट है। फिर हम बात करते हैं, आपको याद होगा एक मूवी रिलीज़ हुई थी मौला जट, ठीक है, और आपको पता हो इतने साल बाद क्यों रिलीज़ हुई थी? क्योंकि उसका कॉपीराइट बैक में ना जो पुरानी मौला जट है उनके पास था, तो उन्होंने उसे परमिशन नहीं ली थी। हर चीज़ पेड है, एक्टर्स अलग हैं, एक्ट्रेसेस अलग हैं, प्रोडक्शन अलग है, लेकिन उनसे परमिशन नहीं ली थी तो मूवी होल्ड पे आ गई, ठीक है। फिर वो मसला सॉल्व हुआ, काफ़ी टाइम बाद जाके केस हुआ, फिर उनको पैसे दिए, सॉर्ट मसला किया और फिर जाके वो मूवी फाइनली रिलीज़ हो पाई। अब बात करते हैं photography में कॉपीराइट होता क्या है। photography में कॉपीराइट ये होता है कि अगर कोई फोटोग्राफर जो कि एज एन इंडिविजुअल काम करता है, तो वो अगर शटर का बटन दबाता है, पिक्चर खींचता है, तो वो पिक्चर उसकी होती है, इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो किसकी खींच रहा है, वो उसका कॉपीराइट है। इसमें जो मर्जी एग्जिस्ट करता है, कोई जो मर्जी बंदा उसमें एग्जिस्ट करता है, किसकी तस्वीर खींच रहा है, उसका इख्तियार, उसकी अथॉरिटी सिर्फ और सिर्फ फोटोग्राफर के पास है। वो उसको रखे, उसको बेचे, उसको जलाए, उसको आग लगा दे, वो उसकी अथॉरिटी है, स्पेशली इन द केस अगर वो उसने काम फ्री में किया है। पेड किया है तो एक अलग कहानी है, लेकिन अगर उसने काम वो फ्री में किया है तो वो कॉपीराइट उसका हुआ, उसको वो कुछ भी कर सकता है, इन अ सेंस के उसको सेल कर सकता है, उसको कुछ भी कर सकता है, किसी को और को अथॉरिटी दे सकता है उसको यूज़ करने की, ठीक है, वो उसका राइट है, इसको बोलते हैं कॉपीराइट। अब हम मूव करते हैं टुवर्ड्स द नेक्स्ट डिस्कशन, और वो ये है कि अब मसला हुआ क्या। यार मैं आपको अपना बैकग्राउंड बता देता हूँ इससे पहले कि मुझे आज की डेट में कोई एक ऐसी लड़की ये कह दे कि उज़ैर की प्रेजेंस में मैंने अनकंफर्टेबल फील किया है, उज़ैर ने मुझे कुछ कहा है, मैंने किसी के डीएम में स्लाइड किए ज़िंदगी में आज तक जब से मैं पैदा हुआ हूँ, जिसे हमने छेड़ा है, मैं आज पब्लिक अनाउंस करूँ, अपना अकाउंट डिलीट कर दूँगा। मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ कि अगर किसी एक लड़की ने मेरे अगेंस्ट कोई बात कह दी कि मैंने किसी को कुछ कहा है, किसी को तंग किया है, किसी को परेशान किया। और मैं आपको अपना बैकग्राउंड भी बता देता हूँ कि मैं एक आर्मी और एक मेडिकल डॉक्टर फैमिली से बिलोंग करता हूँ। तो आर्टिस्ट जो है ना, ये जो मेरा अंदर कीड़ा है, ये मेरे शौक़ से है। मैं एक इंजीनियर हूँ, जी आई के से मेरी ग्रेजुएशन है, तो मैं एक इंजीनियर हूँ, तो ये चीज़ मैं शौक़ से करता हूँ, ये मेरा दिल करता है करने का। तो अक्सर औकात मैं फ्री में काम करता हूँ क्योंकि this what I love to do. अब होता यह है कि जो लोग इसके ऊपर बेस्ड हैं, जो ये इस चीज़ के थ्रू कमाते हैं, उनका ये ब्रेड एंड बटर है, तो वो लोग वो लोग डरते हैं सच बोलने के लिए, सच बोल नहीं सकते, वो डरते हैं कि हमारी कम्युनिटी ख़राब हो जाएगी, हमें काम नहीं मिलेगा। बट मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं है कि मैं सच ना बोलूं। अब बात करते हैं कि Pakistan में ब्लॉगर्स का, स्पेशली फ़ीमेल का। अब फ़ीमेल ब्लॉगर्स अपने आप को अल्लाह माफ़ करे खुदा समझने लग गई हैं कि यार हम, अब मैं हर किसी की बात नहीं कर रहा, जिन्होंने प्रॉब्लम क्रिएट किया मैं सिर्फ उनकी बात कर रहा हूँ। हर बंदा अपने तरीके से अलग होता है, बट जिन्होंने प्रॉब्लम क्रिएट किया है, जिनकी ईगो पहाड़ से ऊपर है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ।
अब हुआ ये, Rehan is my friend and हम, मैं और रिहान इकट्ठे काम करते हैं। जहाँ पे रिहान जाता है वहाँ पे मैं जाता हूँ, जहाँ पे मैं जाता हूँ वहाँ पे रिहान जाता है। भले वो कोलैब शूट हो, भले वो पेड शूट हो, हम हर जगह साथ में जाते हैं। पैसे होते हैं तो उसको डिवाइड कर लेते हैं, फ्री हो तो उसको अपना अपना काम पोस्ट करते हैं, क्योंकि हमें काम करने का शौक़ है। आपने देखा होगा pakistan में कितने ऐसे फोटोग्राफर्स हैं जो डिफरेंट तरीके से काम करते रहते हैं, क्रिएटिव काम करते रहते हैं। तो हुआ ये, एक ब्लॉगर हैं, ठीक है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने रिहान को बोला कि इस इस तरह से मेरा मैटरनिटी शूट करना है। Rehan was like fine okay. उसके साथ मैं भी था। हम उनके घर गए, ठीक है, हमने शूट किया, मैंने अलग अपने कैमरे से शूट किया, रिहान ने अपने अलग कैमरे से शूट किया। मैं वहाँ पे बी टी एस शूट कर रहा हूँ कि आपको पिक्चर्स कैसी लगी, पिक्चर्स कैसी आई हैं, सब कैसा रहा, परफेक्ट, ठीक है। फिर आपने एंड में, इन ब्लॉगर साहब ने एंड में डेटा सारा कॉपी किया मेरे कैमरा का, रिहान के कैमरा का, ठीक है। फिर इन्होंने बहुत जल्दी मचाई कि मुझे डेटा चाहिए, मुझे डेटा चाहिए, मुझे डेटा चाहिए, मुझे पिक्चर्स पोस्ट करनी है, I want to break the news, I want to break the news, ठीक है, मतलब बहुत जल्दी मचा दी, फाइन। फिर रिहान ऐसा कभी नहीं करता कि वो जल्दी में किसी को डेटा दे, बट क्योंकि आउट ऑफ रिस्पेक्ट कि चलो यार किसी ने कह दिया तो कर देते हैं। रिहान की प्रोफाइल में ना एक ग्रेडिंग का सीक्वेंस है, वो ग्रेड अपना कभी ख़राब करता ही नहीं है। रिहान ने आउट द वे जाके वो पिक्चर्स दे दी कि चलें आप पोस्ट कर लें, और वही पिक्चर्स मैं पोस्ट कर लेता हूँ। अब रिहान के पास अथॉरिटी है कि वो मुझे अलाउ करे कि ना करे, ऑल्दो वो पिक्चर्स मैंने खींचे हैं, बट क्योंकि रिहान से डायरेक्ट बात हुई है तो रिहान के पास ये अथॉरिटी है कि जो पिक्चर्स मैंने खींचे हैं क्या मैं वो पोस्ट कर सकता हूँ। अब उसकी रीज़न ये कि एक पब्लिक अकाउंट है, पब्लिक अकाउंट की पिक्चर्स हैं, और क्या वो मैं पोस्ट कर सकता हूँ, या तो प्राइवेट अकाउंट हो आपने, और वही पिक्चर्स जो आपने पोस्ट की हैं, जो रिहान ने पोस्ट की हैं, वो मैंने पोस्ट करनी है, उसका लेंस चेंज है, सिर्फ एंगल चेंज नहीं है, सिर्फ लेंस चेंज है, क्योंकि मेरे पास लेंस अलग लगा हुआ था, उसका अलग, तो लेंस चेंज है। और ऑब्वियसली मुझे अच्छा नहीं लग रहा था कि मैं रिहान से कहूँ कि तुम अपनी पिक्चर्स दे दो, तो मैंने जो लेंस चेंज था मैंने उसकी पिक्चर्स डाल दी। अब पहला प्रॉब्लम, आप फ्री शूट करा रहे हो, आपको अपनी मर्ज़ी करनी है, डेटा कंट्रोल करना है कि मेरी मर्ज़ी होगी, जो मैं चाहूँगी वो पोस्ट होगा, जो मैं करूँगी वो होगा, जो बीटीएस मुझे पसंद होगा मैं वो पोस्ट करूँगी। क्यों? अब इन्होंने रिहान को बोला कि जो मैं इसको मैं आसान अल्फाज में एक्सप्लेन करता हूँ कि इन्होंने बोला क्या कि रिहान साहब मेरे पाँच लाख फॉलोअर हैं, तुम मेरे नौकर हो, ठीक है, तुम्हें मैं बुला रही हूँ, तुम अपनी गाड़ी लेके आओ, तीन चार कैमरे लेके आओ, शूट करो मेरा, और फिर मैं तुम्हें डिक्टेट करूँगी कि ऐसे नहीं ऐसे करना है, और फिर मैं जो मैं चाहूँगी वो होगा, मुफ्त में। भाई आप जब मुफ्त में काम कराते हैं ना, ये सब आप भाषण देते हुए या आप अपनी शर्तें रखते हुए ना अच्छे नहीं लगते। फिर अब वो पिक्चर्स मैंने भी पोस्ट की, रिहान ने भी पोस्ट की, मैंने जो मेरा प्लेटफॉर्म्स है मैं उन पे पोस्ट करूँगा, क्योंकि मैं लोगों को दिखाऊंगा कि यार मैं ये काम करता हूँ, that's what I do, that's my art, that's what I take pictures of.
फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कहते हैं कि जी Twitter पे क्यों पोस्ट किया है? हटा दिया मैंने Twitter से। फिर बोला कि जी आपने इंस्टाग्राम पे क्यों पोस्ट किया है? बी टी एस ये ये मुझे सही नहीं लग रहे, वो भी हटा दिए। फिर मेरी Facebook की पर्सनल प्रोफाइल के स्क्रीनशॉट भेजा कि ये क्यों Facebook की पर्सनल प्रोफाइल, जो मेरी पर्सनल प्रोफाइल है उस पर क्यों पोस्ट, इस पर हार्डली तीन तीस लाइक्स थे। फिर बोला कि जो मेन पोस्ट है इंस्टाग्राम पे, आपने जो पोस्ट किया, इन ब्लॉगर साहब ने जो पोस्ट किया है उसके एक लाख लाइक्स हैं, ठीक है, मेरी पोस्ट के सिर्फ चार हज़ार लाइक्स हैं। आपकी एक पब्लिक प्रोफाइल है, आपकी कंटेंट कोई भी उठा के Facebook, Twitter, इंस्टाग्राम पे, मुझे तो छोड़ दो, मैं तो फोटोग्राफर हो गया, कोई भी उठा के एक्स वाई जी कैप्शन डाल के वो पोस्ट कर सकता है, कुछ अपनी मर्ज़ी कर सकता है, क्योंकि आपकी एक पब्लिक प्रोफाइल है। या तो आपकी प्राइवेट प्रोफाइल हो, आप बोलो कि यार मैंने पोस्ट नहीं की, मुझे एक अलाउड नहीं है, परमिशन नहीं है और मैंने पैसे भी दिए हैं, ना आपने पैसे दिए हैं, ना आपकी प्राइवेट प्रोफाइल है, आपकी पब्लिक प्रोफाइल है। एक लाख बंदों ने आपकी पोस्ट लाइक की है और प्रॉब्ली तीन चार लोगों ने, लाख लोगों ने आपकी पोस्ट देखी है। और फिर आप कह रहे हो कि जी उज़ैर ने वो पिक्चर्स पोस्ट क्यों की हैं, ये सिर्फ रेहान पोस्ट कर सकता है, ये कौन से रूल में लिखा है? तो जब ये लोग, अब मैं आपको बताता हूँ, तो जब ये लोग ट्रांजिशंस बना रहे थे, दुपट्टे हवा में उड़ा रहे थे, तो तब हम लोग आर्ट पढ़ रहे थे। तो इनको शायद ये बात नहीं पता कि जो पिक्चर्स खींचता है उसके पास अथॉरिटी होती है वो पिक्चर्स पोस्ट करने की और किसी और को अलाउ करने की कि वो पोस्ट करे, ठीक है। ये आपके पास अथॉरिटी है ही नहीं कि आप ये बोलो। आप पैसे दो, आप बोलो कि भाई मेरी मर्ज़ी होगी, फेयर इनफ, आप मुफ्ते में काम कराओ और फिर आप अपनी मर्जियाँ चलाओ, क्योंकि मेरे पाँच लाख फॉलोअर्स हैं तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ। ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा। अब ये, अब अब बात आती है एक्सप्लॉयटेशन की। अब ये कैसे एक्सप्लॉइट करते हैं? ये छोटे मोटे फोटोग्राफर्स को हायर करके उठा के उनको धम डरा धमका के ये ये करके वो भी खुश हो जाते हैं, तुम्हारे तीन चार सौ फॉलोअर्स बढ़ जाएंगे तो इनका काम निकल जाता है। अब इस बारी इनको ये बात नहीं पता थी कि उज़ैर के पास कुछ खोने के लिए है नहीं। उज़ैर का करियर आप लगा दो जहाँ पे जितना आप कर सकते हो, मेरे करियर को, मेरे इमेज को ख़राब करने के लिए आप कर दो, लेकिन मैं सच बोलूँगा। फिर क्या, यहाँ तक बात ख़त्म नहीं हुई। इन्होंने बोला कि मुझे डेटा का कंट्रोल चाहिए, ठीक है सर। तो उन्होंने बोला कि हम इस, तो उन मोहतरमा साहिब ने बोला कि हम क्या करते हैं कि मैं आप लोगों को पे कर देती हूँ तो डेटा हटा दो, मुझे डेटा चाहिए नहीं आप लोगों के प्लेटफॉर्म से, मैं सिर्फ अपने प्लेटफॉर्म पे पोस्ट करूँगी, विच मेक्स सेंस, ओके। तो डेटा हटा दो उसके बदले पैसे देती हूँ। हमने बोला ठीक है आप पैसे दे दें, ये वाले जो हमने अमाउंट बताई है, हम डेटा हटा देते हैं। इन्होंने पैसे दिए, हमने डेटा हटा दिया, बात ख़त्म हो गई। फिर ये क्या करती हैं, अब उस टाइम था इनका ईगो, इनका गुस्सा कि मैंने गुस्से में मुझसे पैसे मांग लिए हैं, मेरी ईगो हर्ट कर दी है। फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है ना फिर डिफरेंट लोगों को कॉल करके ना कहा कि जी ये मेरे साथ गलत हुआ है, उज़ैर तो अनइनवाइटेड था, उज़ैर उज़ैर ने क्यों पोस्ट किया है, उज़ैर क्यों आया है, मैं आया हूँ, ठीक है, आप मुझे बोल दो यार कि हम सिर्फ रेहान से शूट करना चाहते हैं, आपका डेटा मुझे कॉपी नहीं करना।
चलो मैं आ गया, सब हो गया, मैं अनइनवाइटेड चला गया, ठीक है। हम शूट पे जाते हैं, मुझे नहीं पता होता कि लोग थोड़ा सा इतने लो हैं कि वो कहते हैं कि जी हम अपनी मर्जियाँ करें, जो हम चाहें वही हो, हम यहाँ पे खुदा लगे ठहरें कि तुम क्यों आए हो। भाई फोटोग्राफर्स हैं हम हम कोई यहाँ पे पता नहीं क्या आपके फुप्पे की बेटे तो है नहीं कि जब जब आप बोलेंगे कोई हम अड्डे पे तो बैठते नहीं हैं कि सौ रुपये दिए फ़ोटोज़ खिंचवा ली या बोलो कि इधर आजा बेटा तुझे मैं, तू इधर आजा घर पे, तुझे पानी शानी देंगे, तुझे फ़ोटोज़ खिंचवा के घर भेज देंगे, ऐसा तो है नहीं। इन्होंने पैसे दिए, उन्होंने कहा डाटा हटा दो, हमने हटा दिया। फिर डिफरेंट चैनल्स के थ्रू कह रहे हैं कि गलत हो गए, इनको बोला हमसे सॉरी बोले, हम केस करेंगे, कोर्ट केस करेंगे। यार खुदा की कसम मैं तुम लोगों को ये बता रहा हूँ कि ना मैंने इतने डम्ब लोग अपनी ज़िंदगी में नहीं देखे। वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कैसे। पैसे जब दे दिए बात ख़त्म हो गई ना, फिर इन मोहतरमा का जो हस्बैंड है वो मुझे कॉल करके धमका रहा है कि जी मैं मैं बात को बढ़ाऊंगा, मैं ऐसी की तैसी फेरूंगा तुम्हारी, जिसकी कॉल की रिकॉर्डिंग मेरे पास है वो मैं अभी साथ में अटैच कर रहा हूँ कि मैं तुम लोगों को बताऊंगा कि धमकियाँ लगा रहे मुझे ना। मतलब ओके हो गया, कोई मसला नहीं। मैंने बोला I will wait, just please do whatever you want to do. तो इस सब में इनको लगता है ये वुमन है, ये वुमन कार्ड प्ले करें कि हम औरतें जो भी गलत इस दुनिया में होता है वो मर्द की वजह से होता है। अब मैं आपको बताता हूँ बेवकूफ़ी की इंतहा। मैं फॉर एग्ज़ाम्पल मैं वो ब्लॉगर हूँ और मुझे उज़ैर से मसला है और मैं कंप्लेन करवाने चाह रही हूँ पुलिस में फॉर एग्ज़ाम्पल, या किसी लॉयर के पास गई हूँ, सर मेरी कंप्लेन लिखें, बताएं कंप्लेन, ऐसा हुआ है कि जी मैंने पिक्चर्स खिंचवाई हैं और वो एक बंदे ने आना था लेकिन दो बंदे आ गए, लिख लिया, ठीक हो गया, आगे बताएं। आगे ये हुआ कि जी मेरी पिक्चर्स खींची, मैंने डाटा कॉपी किया और वो लोग चले गए और मैंने वो डाटा पोस्ट किया, मेरी पब्लिक प्रोफाइल है, उनकी भी पब्लिक प्रोफाइल है, समझ आ गई। आपने पैसे दिए थे? नहीं, पैसे तो नहीं दिए थे मैंने, ठीक है। मसला क्या है कि उन्होंने मेरी पिक्चर्स क्यों पोस्ट की, ऑल तो मेरी खुद की भी पब्लिक प्रोफाइल है। फिर मैंने ये किया कि मैंने उनको बोला कि डाटा मेरा रिमूव करते, मैं पैसे दे देती हूँ, तो मसला हो गया ना सॉल्व। नहीं, फिर मेरे हस्बैंड ने धमकी दे दी, तो मसला है क्या? डाटा काम ख़त्म हो गया, आपकी रिपोर्ट की लॉजिक क्या है, आपकी कंप्लेन है क्या कि मुझसे पैसे क्यों मांगे हैं, या क्या धम क्या आपकी लॉजिक है कि आपने ये किया, क्यों किया ये सब, ये क्या था? जब आप कंप्लेन लिखवाने जा रहे हो, आपकी कंप्लेन है क्या कि क्या हुआ मेरे साथ, कि मेरा डाटा पोस्ट हुआ है जो कि ऑलरेडी मेरी पब्लिक प्रोफाइल है और वही तस्वीरें किसी और की पब्लिक प्रोफाइल से पोस्ट हुई हैं, तो ये मेरा प्रॉब्लम है। लेकिन फिर मैंने पैसे का मसला सॉर्ट कर दिया, लेकिन मेरे हस्बैंड ने बाद में धमकी लगा दिया कि पैसे क्यों दिए।
मुझे अंदाज़ा ही नहीं है कि इतने डम्ब लोग एग्जिस्ट करते हैं, मतलब इतनी छोटी सी बात के ऊपर इतना। मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ कि ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये बहुत आम सी बात है। लेकिन बात फिर इन्होंने धमकियाँ लगाई हैं, रेहान को धमकी लगाई है, मुझे धमकी लगाई है कि ऐसे कर देंगे तो वैसे कर देंगे। किस बेसिस पे धमकी लगाने की रीज़न क्या है कि उज़ैर ने पिक्चर्स क्यों पोस्ट की हैं, सिर्फ तुम पोस्ट करो, ये हमारी धमकी है, ये हमारा रीज़न है लड़ने का। सो, मैं नाम इसलिए नहीं ले रहा क्योंकि मुझे कोई फेम नहीं चाहिए, मुझे कोई रीच नहीं चाहिए। आगे से मुझे बोल रही कि ना मेरे प्रेगनेंसी को तुम लोग कैश करा रहे हो, मेरे तो एक लाख फॉलोअर्स सारे आपकी प्रेगनेंसी से आए हैं ना, हम तो पहले कुछ करते नहीं थे, घंटा हम तो भाई मंदिर का घंटा है ना, जो भी आएगा बजा के चला जाएगा। और ये कोई पहला केस नहीं है मेरे साथ हुआ, this is the last case I have been facing, I will not let it go just like that.
भाई मसला है ना, मैंने कुछ नहीं किया, बात आपने पैसे दे दिए, बात खत्म हो गई, आपने पैसे दे दिए, बात खत्म हो गई ना, अब क्या रोना डाला हुआ है? आपने बात खत्म की, आपने बात खत्म कर दी, आपने पैसे दे दिए, होगी बात खत्म। जानी जो लेना ले ले यार, मेरी जान ले ले, जो करना है आपने, I will wait, आप करें, ठीक है करें आप।
So this is my whole scenario, whole story, and, uh, I really appreciate कि you people, you know, back out from such people, because ego is the enemy. इस, अब इनको प्रॉब्लम ये है कि हमने पैसे क्यों दिए हैं गुस्से में आके। Your problem, नहीं देने थे ना देते, पोस्ट करने, पोस्ट जो हुई थी रहने देते, छोड़ देते अपनी ईगो को, वो भी नहीं करना, पैसे भी नहीं देने। वाह भाई, नौकर है ना यहाँ पे, अल्लाह वास्ते ठहरे हुए हैं, आप आएंगे हमसे काम करवाएंगे, हमें छोड़ जाएंगे वापस। So this is the whole story, you better know कि ये क्या हरकत है, ये क्या धमकियाँ हैं, आप बेहतर जानते हैं, आप बेहतर फैसला कर सकते हैं। बट मैं पब्लिकली ऑनलाइन इस चीज़ को कंडेम करूँगा और मैं हर उस बंदे के खिलाफ बोलूँगा जो कि गलत है लॉफुली। अभी तो ये Pakistan है तो अभी सू वाला जो केस है ना वो स्ट्रांगली अभी यहाँ पे बहुत जल्दी नहीं होता, थोड़ा टाइम लगता है। अगर ये यूएस या यूके होता ना, दो तीन लाख डॉलर का फ़ाइन लग जाना था, ठीक है, कॉपीराइट के ऊपर। बाकी चीज़ें तो आप छोड़ ही दें। Who are they to threaten someone? किस बेसिस पे थ्रेटन कर रहे हैं आप कि जी आपने पिक्चर्स क्यों पोस्ट की हैं, having a public profile and, um, same picture जो उसने पोस्ट की हैं। On what grounds you are threatening someone? You have called someone, तो एक बंदा आया है, he has the copyright, uh, ownership and वो, वो उसकी मर्ज़ी है, वो पोस्ट करे कि ना करे, अगला पोस्ट करे कि ना करे, आपकी मर्ज़ी वो नहीं है। उस बेसिस पे आप किसी को थ्रेटन नहीं कर सकते।